Hello friends, good evening to all. This is our YouTube channel तैयारी beginners की। तो थंबनेल तो आपने देख ही लिया, सामान्य विज्ञान general knowledge के 150 प्रश्न उत्तर हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा टिल एंड तक, एंड आपको चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अपनी जो भी नॉलेज है उसे बूस्टअप करते रहिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो हिकेटियस नामक व्यक्ति को भूगोल का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियोग्राफिया के लेखक कौन है? तो वो है इरेटोस्थनीज। जियोग्राफिया नामक एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? तो वो है इरेटोस्थनीज। अगला प्रश्न है, सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो है 8। इससे पहले हुआ करते थे 9, और नौवां जो ग्रह हुआ था उसे अब ड्वार्फ ग्रह के नाम से जानते हैं, मतलब बौना ग्रह कह दिया गया है उसे, अब ग्रह नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो वो है बृहस्पति, जुपिटर इसे इंग्लिश में कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है कौन कौन से? तो वो है बुध और शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा में कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता है? तो वो लेता है नेपच्यून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल में क्षुद्र ग्रह छोटे खगोलीय पिंड हैं, वे किन दो ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं? तो मंगल और बृहस्पति के मध्य ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम क्या है? तो वो है शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई कौन सी होती है? तो दूरी ज्ञात करने की इकाई होती है प्रकाश वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे भारी ग्रह कौन सा है? तो वो है बृहस्पति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री पर झुकी हुई है? तो 23.5 डिग्री पर झुकी हुई है। ये क्वेश्चन काफ़ी रिलेवेंट है, बिल्कुल भी इनको लाइटली मत लीजिएगा, इनको अच्छे से देखिएगा। वीडियो कम से कम 2 बार वॉच करना और नोट कर सकते हो नोट कर लेना, नहीं तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ से पीडीएफ जरूर प्राप्त कर लेना जिससे आप रिवीजन कर सकें। ये सारे क्वेश्चन एकदम सेलेक्टिव क्वेश्चन है और कई बार आए हुए हैं, तो ज़रूर देखिएगा ज़रूर वीडियो पूरा। तो अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रह सूर्य से सर्वाधिक दूर है? तो वो है नेपच्यून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमता है? तो सूर्य अपने अक्ष पर पूरब से पश्चिम दिशा में घूमता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी जो है कहाँ पर है? तो वो है चंद्रमा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो वो है बुध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे सौरमंडल का जन्मदाता कहा जाता है? तो सूर्य को सौरमंडल का जन्मदाता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो वो है शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे को और संकेत करते हुए हैं? तो वो है सप्तऋषि। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, शनि को सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? तो 29.5 वर्ष का समय लग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में कितना समय लेता है? तो 84 वर्ष का समय लेता है।
अगला प्रश्न आपका है, पृथ्वी परिभ्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? तो 49 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। ओके, अब ये डिस्कशन क्लास नहीं है, ओनली MCQ form में क्लास है, जिसमें कोई भी डिस्कशन नहीं होगा, बस क्वेश्चंस बहुत ही रिलेवेंट है, देखते जाइएगा और नोट करते जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारे का रंग किसका सूचक है? तो उसके ताप का सूचक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ग्रह प्रकाश को उत्सर्जित करता है? तो नेपच्यून जो है हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है। नेक्स्ट है, हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो 25 करोड़ वर्ष का जो है समय लगता है। तो आकाश गंगा हमारी है कौन सी? तो वो है Mandakini Milky Way. Next question है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सर्वाधिक मान्य सिद्धांत कौन सा है? तो वो है बिग बैंग सिद्धांत, जिसे बिग बैंग थ्योरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की आकाशगंगा गैलेक्सी को क्या कहा जाता है? तो मंदाकिनी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के आकाशगंगा के सबसे शीतल और चमकीले तारों के समूह को क्या कहते हैं? तो ओरियन नेबुला कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रह के दिन के मान और उसके अक्ष का झुकाव लगभग पृथ्वी के दिनमान और झुकाव के समतुल्य है? तो वो नेपच्यून के समतुल्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाती है? तो चंद्रशेखर सीमा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम खोजा गया क्षुद्र ग्रह कौन सा है? तो वो है शिरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक होल सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो ब्लैक होल सिद्धांत जो है एस चंद्रशेखर द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड का सबसे बड़ा तारा कौन सा है? तो ब्रह्मांड का सबसे बड़ा तारा स्पाइनल ओरेगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी और चंद्रमा के कक्ष तलों में कितने डिग्री का झुकाव है? तो 5 डिग्री का झुकाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश में सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो साइरस सबसे चमकीला तारा होता है, जिसे डॉग स्टार के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आकाशीय पिंड को पृथ्वी पुत्र कहा जाता है? तो चंद्रमा को पृथ्वी पुत्र के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारे के टिमटिमाने का क्या कारण होता है? तो तारे के टिमटिमाने का कारण प्रकाश का अपवर्तन होता है। अगला प्रश्न है, किस घटना के कारण आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है? तो प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग जो है नीला प्रतीत होता है। अगला प्रश्न है, एंड्रोमेडा हमारी आकाशगंगा से कितनी दूर है? तो 2.2 मिलियन प्रकाश वर्ष एंड्रोमेडा हमारी आकाशगंगा से दूर है। ये सभी क्वेश्चन कभी ना कभी किसी ना किसी एग्जाम में कई बार आए हुए हैं, काफ़ी रिलेवेंट क्वेश्चन है, हम बार बार कह रहे हैं, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा और वॉच करने के बाद इसको नोट कर लीजिएगा, नहीं तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके PDF जरूर लीजिएगा। तो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, भूलिएगा नहीं। ओके, बहुत सारे क्वेश्चन हो सकता है क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते आप चैनल सब्सक्राइब करना ही भूल जाएं, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा।
अंतरिक्ष यान मैगलेन किस ग्रह पर भेजा गया है? तो अंतरिक्ष यान मैगलेन जो है वो मंगल ग्रह पर भेजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का कौन सा ग्रह सूर्य के निकटतम है? तो बुध ग्रह जो है सूर्य के सबसे निकटतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है? तो शुक्र ग्रह का आकार पृथ्वी के लगभग बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के पृथ्वी तक प्रकाश को आने में कितना समय लगता है? तो 8 मिनट 16.6 सेकेंड का समय लगता है। तो 8 मिनट अगर ऑप्शन में हो तो 8 मिनट लगा दीजिएगा और 16.6 सेकेंड हो तो ये भी आप लगा सकते हैं। ऑप्शन के हिसाब से आपको करेक्ट आंसर कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग काला दिखाई देता है। कौन सा तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? तो सूर्य जो है पृथ्वी के सर्वाधिक समीप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीघ्रता से घूमने एवं उच्च रेडियो तरंग छोड़ने वाला पल्सर क्या है? तो वो है न्यूट्रॉन तारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? तो अभिनव तारा जो होता है विस्फोटी तारा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खगोलीय दूरी क्या होती है? तो पृथ्वी और सूर्य के बीच दूरी जो होती है वो खगोलीय दूरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो कॉपरनिकस ने सौर मंडल की खोज की थी। नेक्स्ट है, सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया किस ग्रह पर स्थित है? तो मंगल ग्रह पर अवस्थित है निक्स ओलंपिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? तो 9.46 इंटू 1012 किलोमीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की दूध की रानी किस नस्ल की बकरी को कहा जाता है? तो सानेन को कहा जाता है। सानेन नामक एक बकरी की नस्ल होती है, उसे विश्व की दूध की रानी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था? तो 1869 में, 1869 में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट, जीवन बीमा को राष्ट्रीय कब किया गया था? जीवन बीमा को राष्ट्रीय कब किया गया था? तो 1956 में जीवन बीमा को राष्ट्रीय कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो थे सी राम गोपालाचारी जी। अगला प्रश्न है, तेलुगु किस राज्य की राजभाषा है? तो आंध्र प्रदेश की राजभाषा जो है तेलुगु है। अगला प्रश्न है, एक वस्तु का जड़त्व किस पर निर्भर करता है? तो एक वस्तु का जड़त्व जो है द्रव्यमान पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध नाटक शकुंतला किसने लिखी थी? तो महाकवि कालिदास ने प्रसिद्ध नाटक शकुंतला को लिखा था। अगला प्रश्न है, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, तो ये ओम का नियम कहलाता है। ओम का नियम क्या कहता है? किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा शहर अफगानिस्तान की राजधानी है? तो काबुल अफगानिस्तान की राजधानी होती है। यहाँ की करेंसी अगर पूछी जाए तो वो होती है अफगान अफगानी। भारत में सबसे पहली रेलगाड़ी कब चली थी? तो 16 अप्रैल 1853 में चली थी मुंबई में, ठाणे जिला से मुंबई तक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत व पाकिस्तान के बीच विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो माउंटबेटन योजना के तहत भारत पाकिस्तान में विभाजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कमरे में पंखा चल रहा हो तो क्या होगा? तो कमरे की वायु का तापमान बढ़ेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित, सॉरी क्या बोल रहे हैं हम, पूरा क्वेश्चन गलत बोल दिया। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो 20 दांत जो होते हैं, जो 20 टूथ होते हैं, वो दो बार विकसित होते हैं। अगला प्रश्न है, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं? तो डॉपलर प्रभाव कहते हैं। डॉपलर प्रभाव क्या कहलाता है कि किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को डॉपलर प्रभाव कहते हैं। नेक्स्ट है, गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया गया था? तो 1964 में। तो आप लोग इस बात पे ध्यान मत दीजिएगा, कभी हम कहते हैं अगला प्रश्न, कभी कहते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, जो हम बोलते हैं जब रिकॉर्डिंग करते हैं तो समझ में नहीं आता क्या बोलना है, तो जो सही लगता है बोल देते हैं। ओके, तो आप लोग क्वेश्चन और कंटेंट पे फोकस कीजिएगा, आप वो ये मत देखिएगा कि कभी नेक्स्ट कभी अगला प्रश्न बोल रहे हैं। ओके, तो अगला प्रश्न है, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, पहली बैंक जिसकी शाखा को ISO 9002 प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ था तो वो कौन सी है? तो वो है केनरा बैंक। अगला जो प्रश्न है वो है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप देश कौन सा है? तो वो है एशिया। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोशी नदी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष मानव ने पहली बार चंद्रमा पर चरण रखे थे? तो सन 1969 में चंद्रमा पर पहली बार चरण रखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप देश कौन सा है? तो वो है एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन असम के किस दिशा में स्थित है? तो चीन असम के उत्तर दिशा में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? तो 1945 में जापान पर परमाणु बम गिराया गया था। अगला प्रश्न है, खारे पानी में पैदा होने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? तो लोफाइट्स कहा जाता है। अगला प्रश्न, राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्यसभा की बैठकों की जो अध्यक्षता है वे उपराष्ट्रपति करते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में आने वाले सागरीय मार्ग की खोज किसने की थी? तो वास्को डिगामा ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन किससे बनी होती है? तो जीन जो है DNA से बनी होती है। अगला प्रश्न है, कौन सी रेखा विषुवत रेखा के समांतर है? तो अक्षांश रेखा जो है विषुवत रेखा के समांतर होती है। नेक्स्ट जो प्रश्न है वो कौन सा है? तो पौधे का प्रजनन अंग कौन सा होता है? तो पौधे का प्रजनन अंग जो है फूल होता है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? तो ग्रेट Great wall of China जो कि चीन की दीवार है वो सबसे बड़ी दीवार है। खजुराहो कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश में खजुराहो के टेम्पल चंदेलों द्वारा बनवाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है क्रोमियम की मात्रा। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए किसकी मात्रा बढ़ाई जाती है? तो क्रोमियम की मात्रा बढ़ाई जाती है। अगला प्रश्न है, कौन सा शहर गंगा तट के पर बसा हुआ है? तो कानपुर। गंगा तट पर बसे होने वाले काफ़ी शहर हैं, तो आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन करने हैं कि कौन कौन से तट जो शहर हैं जो गंगा तट पर बसे हुए हैं। ओके, अगला प्रश्न है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो वर्गीज कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति के जनक कहा जाता है। श्वेत क्रांति संबंधित होती है दुग्ध से, ओके, मतलब कि मिल्क से। अगला प्रश्न है, प्रख्यात सिने कलाकार पृथ्वीराज कपूर राज कपूर से संबंध है, इनका बाप बेटे का संबंध है। अगला प्रश्न, झरने में जल जब ऊंचाई से गिरता है तो क्या होता है? तो तब उसका ताप बढ़ जाता है। अगला प्रश्न, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या करने के लिए आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है, 2011 में जिस बैंक ने 100 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में डाक विभाग में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया, वह कौन सी बैंक थी? तो वह थी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न है, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूले का आवर्तकाल कैसा रहेगा? तो अपवर्तित रहेगा। अगला प्रश्न है, वह मुगल बादशाह जिसने 15 वर्ष निर्वासित होकर गुजारे थे, तो वो थे हुमायूं, मुगल बादशाह थे ये। अगला प्रश्न, ये कौन थे? अकबर के पिताजी। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक चावल उत्पादन होता है? तो पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक चावल उत्पादन होता है। भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो ये तो बताने की आवश्यकता भी नहीं, ये तो पता ही होगा, बाघ। अगला प्रश्न है, हिंदुओं में कुल कितने पुराण हैं? तो 18 पुराण हिंदुओं में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, भारत का कौन सा राज्य चाय उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो असम राज्य है, इसका प्रमुख उत्पादन जो होता है चाय उत्पादन होता है। अगला प्रश्न, उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन किसका है? तो वो है मालीगांव का। अगला प्रश्न है, रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा और किस देश का राष्ट्रगान लिखा था? बांग्लादेश का, अमार सोनार बांग्ला के नाम से। राष्ट्रगान हमारा सबसे पहली बार 1911 में गाया गया था। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान को बनाने के लिए गठित संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे श्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जो कि हमारे प्रथम राष्ट्रपति भी थे। अगला प्रश्न, भारत में सबसे अधिक ठंड किस स्थान पर पड़ती है? तो लेह पर, सबसे लेह नामक स्थान है जो कि जम्मू कश्मीर में है, और लद्दाख का ये जिला हो गया, क्योंकि लद्दाख यूटी बन चुकी है, तो वहाँ पे लद्दाख का जो एक जिला है लेह, वहाँ पर सबसे अधिक ठंड पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो वो है बुध। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किस तरह के पेड़ों में पत्तियां पाई जाती हैं? तो पेड़ों पर छोटी पत्तियां पाई जाती हैं। कौन सा शहर जापान की राजधानी है? तो टोक्यो जापान की राजधानी है, यहाँ की करेंसी येन होती है। जापान की जो संसद होती है वह कई बार पूछी गई है, क्या नाम है उसका? तो उसका नाम है डाइट। तो ये बहुत अच्छे से याद रखिएगा, शिंजो अबे वहाँ पर राष्ट्रपति है वर्तमान में। ओके, अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस को किसने सबसे पहले किसने सबसे पहले नेताजी कहकर संबोधित किया था? तो एडोल्फ हिटलर ने सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी कहकर संबोधित किया था। अगला प्रश्न है, सुएज नहर के खुलने से किन दो महाद्वीपों के बीच का मार्ग छोटा हो गया? यूरोप से एशिया और पूर्वी अफ्रीका के बीच का मार्ग छोटा हो गया था। अगला प्रश्न है, पौधों द्वारा नाइट्रोजन किस रूप में प्रयोग किया जाता है? तो नाइट्रेट के रूप में प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? तो वो है जे जे थॉम्सन। और इसकी एक ट्रिक होती है, ईंट पर नाच, ईंट पर नाच। ओके, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? थॉम्सन ने की। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की और न्यूट्रॉन की खोज जो की थी वो चैम्सफोर्ड ने की थी। ओके, नहीं चैम्सफोर्ड नहीं, चैडविक ने की थी। तो ये ईंट पर नाच नामक ट्रिक है जो अच्छे से याद रखिएगा। ई फॉर इलेक्ट्रॉन की खोज जो खोज की वो किसने की? थॉम्सन ने। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। अगला प्रश्न है, विश्व में प्राकृतिक रबड़ सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश थाईलैंड है। अगला प्रश्न है, वन अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? तो देहरादून वन, ये जो क्वेश्चन है वो इस तरह है, वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर अवस्थित है? तो देहरादून में अवस्थित है। किसी चुंबक को गर्म करने पर क्या होगा? तो चुंबकत्व नष्ट हो जाता है। एक अश्वशक्ति किसके समान होती है? तो 746 वाट के समान एक अश्वशक्ति होती है। अगला प्रश्न है, अमीबा में कुल कितने सेल या कोशिकाएं होती हैं? तो एक कोशिका होती है। अगला प्रश्न, भारत में किस शहर में जंतर मंतर स्थित है? तो दिल्ली में। आरएनए का मुख्य कार्य क्या होता है? राइबो न्यूक्लिक एसिड का, जो राइबोक्सी न्यूक्लिक एसिड का क्या कार्य होता है? प्रोटीन का संश्लेषण, प्रोटीन सिंथेसिस जो है आरएनए का प्रमुख कार्य होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा मुगल राजा अनपढ़ था? तो अकबर जो है अनपढ़ था। अगला प्रश्न है, जब कोई व्यक्ति सोता है तो क्या घटता है? तो उसका रक्तचाप घटता है। अगला प्रश्न है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो आत्माराम पांडुरंग ने प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो मधुमक्खी पालन से एपीकल्चर संबंधित होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा शहर भारत का सबसे महंगा शहर है? तो सबसे महंगा शहर मुंबई है। अगला प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है? तो MS Swaminathan हरित क्रांति के जन्मदाता हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे लंबी सड़क है? तो जीटी रोड जो है, ग्रैंड ट्रंक रोड, जिसकी जो निर्माण है शेरशाह सूरी ने कराया था, वह सबसे लंबी सड़क है। अगला प्रश्न है, एटीएम का पूर्ण विस्तार नाम क्या होता है? तो ऑटोमेटिक टेलर मशीन जो है एटीएम का पूर्ण विस्तार नाम होता है। अगला प्रश्न है, किसे भविष्य की धातु कहा गया है? तो टाइटेनियम को भविष्य की धातु कहा जाता है, इसे ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है। ओके, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, लोहा और क्रोमियम की स्टेनलेस जो होती है मिश्र धातु होती है। अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित है एथलीट शरण से। ओके, रेड रॉट रोग किस फसल का रोग होता है? तो ये गन्ना का रोग होता है। अगला प्रश्न, भारत की पहली महिला कैबिनेट मंत्री कौन थी? तो वो थी राजकुमारी अमृत कौर जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? तो महाराणा प्रताप से संबंधित है। सबसे बड़े पुष्प होते हैं रिफ्लेक्सिया नामक पौधे के। अगला प्रश्न है, अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को किसने कहा था? तो चर्चिल नामक व्यक्ति ने अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को कहा था। अगला प्रश्न है, अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित है, एथलेटिक्स से संबंधित है। अगला प्रश्न है, कोयना बांध किस राज्य से संबंधित है? तो कोयना बांध कोयना नदी पर महाराष्ट्र से संबंधित है। अगला प्रश्न है, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? तो जो सल्फर है वो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। अलीगढ़ किस उत्पाद के लिए मशहूर है? तो ताले बनाने के लिए अलीगढ़ मशहूर है, जैसे आगरा पेठा के लिए मशहूर है। तो इस तरह जो अलीगढ़ है किस उत्पाद के लिए मशहूर है? ताले बनाने के लिए मशहूर है। ओके, अगला प्रश्न है, प्रकृति में कार्बन का विशुद्ध रूप घटता है हीरा। ट्विकल रोग होता है किस फल में होता है? तो ट्विकल रोग जो होता है नींबू में होता है। अगला प्रश्न है, उदय शंकर किससे संबंधित है? तो उदय शंकर जो है नृत्य से संबंधित है। अगला प्रश्न है, ऊर्जा का पिरामिड होता है? तो ऊर्जा का पिरामिड जो होता है हमेशा सीधा होता है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल कौन सी होती है? तो वो होती है जमुना पारी। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था श्री राम गोपालाचार्य। क्वेश्चन रिपीट हो गया तो देख लीजिएगा। अगला प्रश्न, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? फ्रीऑन गैस प्रयुक्त की जाती है, इसे CFC भी कहेंगे, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ओके, जिससे ओजोन परत का क्षरण होता है। प्लासी युद्ध कब हुआ था? तो 1757 में प्लासी का युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, कारगिल कस्बा किस राज्य में है? तो जम्मू एवं कश्मीर में है। और ये जो कारगिल जो है अब आ गया है लद्दाख में, लद्दाख एक यूटी बन चुका है। तो लद्दाख जो है इसके दो जिले हैं, कारगिल और लेह। ओके, जम्मू कश्मीर में 22 जिले हैं। अगला प्रश्न, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो सरदार भगत सिंह ने सर्वप्रथम ये नारा दिया था। अगला प्रश्न, विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो वो है एवरेस्ट, इसे नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पौधे का कौन सा भाग शोषण करता है? तो वो है पत्ती। अगला प्रश्न, पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पर होती है? तो मस्तिष्क में, ये सबसे बड़ी ग्रंथि भी होती है। भगवान बुद्ध का कुल क्या था? तो शाक्य कुल के भगवान बुद्ध कहे जाते हैं। अगला प्रश्न है, स्याही सोख्ता के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो स्याही सोख्ता जो है पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला प्रश्न है, विदेश में शाखा खोलने का पहला बैंक कौन सा है? तो वो है बैंक ऑफ इंडिया, लंदन में 1946 में इन्होंने शाखा खोली थी। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण किस प्रकाश में सबसे ज़्यादा होता है? तो लाल प्रकाश में सबसे ज़्यादा होता है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो 1757 ईस्वी में हुआ था। ओके, तो ये था हमारा आज का जीके का बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा, I hope अच्छा लगा होगा। बहुत ही रिलेवेंट क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चंस रिपीट हो गए उनको आप मैटर मत कीजिएगा, 2-3 क्वेश्चन रिपीट हो गए तो उन्हें आप रिवीजन के तौर पे मान लीजिएगा। और क्या करना है आपको, आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो अब अपलोड होती है उनकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाया करे। और वीडियो को लाइक कीजिए, आपकी कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर कीजिएगा, उसका आंसर आपको जरूर कर दिया जाएगा। एंड आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप रिवीजन कर सकते हैं, नोट भी कर सकते हैं। और वीडियो को कम से कम 2 टाइम्स वॉच कीजिएगा, एक बार नॉर्मल स्पीड में देखिएगा, एक बार स्पीड बढ़ाकर देखिएगा। और यूट्यूब में ऑप्शन होता है स्पीड इंक्रीज़ करने का, जिससे आपको रिवीजन तुरंत हो जाए और आपको याद हो जाए। 110% इसमें से आपको जीके के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। ओके, एश्योर है इस बात का 2 मार्क्स तो आपको देकर ही जाएगा ये वीडियो। ओके, एंड आपको क्या करना है, हमारे social media account Facebook, Instagram page को फॉलो कीजिएगा, टिकटॉक हेलो पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, डेलीमोशन, शेयर चैट, ट्विटर अगर आप यूज करते हैं वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, खबरी ऐप पर जाइए, तैयारी beginners की सर्च कीजिएगा और ऑडियो रिवीजन जरूर करते रहिएगा, आपका काफ़ी बेनिफिट होगा। वीडियो वॉच कीजिए, ऑडियो रिवीजन कीजिएगा, आपका काफ़ी बेनिफिट होगा। ओके, एंड आपको क्या करना है, घर पर रहना है, स्वस्थ रहना है, मस्त रहना है, अपने अपने परिवारजनों का ख्याल रखना है, पढ़ते रहना है, निरंतर सकारात्मक रहिएगा, कभी भी निगेटिव मत सोचिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा, आपको आपकी मंजिल जरूर प्राप्त होगी। मन में हमेशा जुनून रखिए, हासिल कर लेंगे मुकाम अपना, तभी चैन से बैठेंगे। ओके, तो don't forget subscribe and share and like and comments. तो आप सभी का बहुत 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 सारा धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। Okay, again please do subscribe. Okay, thank you.